आज हम लोग करेंगे chemicloud का डिटेल्ड रिव्यू 2021 के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं web hosting के रिव्यूज़ करता रहता हूँ। chemicloud hosting सर्विस का मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। ऑलमोस्ट मुझे यहाँ पर एक साल हो चुका है। लास्ट ईयर भी मैंने chemicloud का रिव्यू किया था, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। एंड आज मैं आप लोगों को जो मेरा पिछले एक साल का एक्सपीरियंस है chemicloud के ऊपर, मैं आपको वो बताऊँगा। इसका हम लोग डिटेल देखेंगे, uptime देखेंगे, लोड टेस्ट देखेंगे, सब कुछ देखेंगे आज के इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं कंपनी से। chemicloud एस्टैब्लिश करी गई थी अराउंड 2016 में। ये एक इंडिपेंडेंटली ओन्ड कंपनी है एंड धीरे धीरे काफ़ी अच्छी तरीके से ये लोग ग्रो कर रहे हैं पिछले कुछ सालों में। यूज़र इंटरफेस की बात करूँ तो जैसे हम लोग लॉगिन करते हैं हमें यहाँ पे इस तरह का यूज़र इंटरफेस दिखाई देता है। पहले से इंप्रूव है कंपेयर टू लास्ट ईयर, ये इंप्रूव हो चुका है, थोड़ा ज़्यादा क्लीन हो चुका है। जैसे हम लोग यहाँ पे नीचे आते हैं, जो भी आप लोगों ने प्लान लिया है वो दिख जाता है, किस जगह पर है और कब ये एक्सपायर होने वाला है, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिख जाती है। डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे सी पैनल भी एक्सेस कर सकते हैं, सी पैनल मिल जाता है आपको। testing पैरामीटर्स के बारे में बात करूँ तो जो मेरे पास प्लान है वो है इनका प्रो वाला। मुंबई के data centers है, लाइट स्पीड सर्वर्स का यहाँ पे यूज़ किया गया है, K P C C test dot X Y Z के नाम से फिलहाल यहाँ पर मेरी वेबसाइट है। ओशन डब्ल्यू पी थीम का यूज़ किया है, एलिमेंट और बेस ये थीम है, टेम्पलेट है एंड लाइट स्पीड कैश है यहाँ पे डिफॉल्ट सेटिंग्स पर है, कोई भी यहाँ पर मैंने उसको फाइन ट्यून नहीं किया है। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर क्योंकि मैंने मुंबई के सर्वर्स है तो मुंबई पे मुझे काफ़ी अच्छा सर्वर रिस्पॉन्स टाइम मिला है, सिंगापुर में भी अच्छा है, सिडनी में भी अच्छा है एंड यूएस में जाते जाते थोड़ा बढ़ जाता है। ओवरऑल जो सर्वर रिस्पॉन्स टाइम है वो इनका अच्छा है। speed test के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर अराउंड 1.2 सेकंड का एलसीपी मुझे मिला है एंड जो फुल्ली लोडेड टाइम है वो है 1.2 सेकंड का, जो कि काफ़ी अच्छा है कंसिडरिंग यहाँ पे मैंने कैशे प्लगइन को फाइन ट्यून नहीं किया है। It is good. And अगर मैं uptime के बारे में बात करूं तो यहाँ पे मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ अराउंड 357 डेज से, हर 30 सेकंड में यहाँ पर इसका uptime चेक किया जाता है। एंड जो मुझे एवरेज uptime मिला है वो है 99.91%, अच्छा है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा इंप्रूवमेंट इसमें किया जा सकता है। एंड जो लास्ट सिक्स मंथ्स का uptime है वो कंपैरेटिवली इससे ज़्यादा अच्छा मुझे देखने को मिला है। और अगर आपको डिटेल्ड uptime डेटा चाहिए तो आपको मेरे ब्लॉग पे मिल जाएगा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लोड टेस्ट के बारे में बात करूं तो यहाँ पे मैंने 50 वर्चुअल यूजर्स भेजे हैं मुंबई से। अराउंड यहाँ पे 10,000 रिक्वेस्ट करी गई, इसमें से कोई भी रिक्वेस्ट फेल नहीं हुई है। एवरेज रिस्पॉन्स टाइम भी इसका काफ़ी कम है, यहाँ पे बीच में आपको थोड़े बहुत स्पाइक्स देखने को मिलेंगे लेकिन बहुत बड़ा कोई स्पाइक नहीं है। एवरेज रिस्पॉन्स टाइम के हिसाब से इसने यहाँ पे काफ़ी अच्छे से लोड टेस्ट को हैंडल किया है। कैशे प्लगइन्स की बात करूँ तो यहाँ पे लाइट स्पीड सर्वर्स हैं, तो लाइट स्पीड कैशे प्लगइन का हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सर्वर लोकेशन की बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी सारे सर्वर लोकेशंस अवेलेबल हैं, यूएस में काफ़ी सारे हैं, यूरोप में काफ़ी सारे हैं, ऑस्ट्रेलिया में भी है एंड एशिया में भी आपको इंडिया में मिल जाएगा, टोक्यो में मिल जाएगा एंड सिंगापुर में भी मिल जाएगा। डोमेन नेम की बात करूँ तो यहाँ पर आपको फ्री डोमेन नेम मिलता है। अब यहाँ पर खास बात यह है कि फ्री डोमेन नेम यहाँ पर आपको लाइफ टाइम रहेगा जब तक आपके पास अकाउंट रहेगा इनका। मतलब मैंने तीन साल के लिए यहाँ पे अकाउंट खरीदा है तो मुझे यहाँ पे तीन साल के लिए फ्री डोमेन नेम मिल जाएगा। यूजुअली ऐसा रहता है अगर हम लोग किसी और होस्टिंग कंपनी से खरीदते हैं तो हमें सिर्फ एक ही साल के लिए फ्री डोमेन नेम मिलता है, लेकिन chemicloud एक लौती ऐसी कंपनी मुझे मिली है जो फ्री डोमेन नेम देती है लाइफ टाइम तक, जब तक आप लोग उनका अकाउंट यहाँ पर रखते हो।
टेम्परेरी डोमेन नेम्स के बारे में बात करूँ तो ये लोग टेम्परेरी डोमेन नेम्स यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करवाते हैं। security features की बात करूँ तो यहाँ पर आपको मैलवेयर प्रोटेक्शन मिल जाता है, इम्यूनिफाई 360 का support है, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है, अकाउंट आइसोलेशन है, फायरवॉल्स वगैरह भी हैं। तो security wise it is really good. S S L certificates भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं आपकी हर वेबसाइट के लिए। backups के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक बैकअप का ऑप्शन मिल जाता है। ये ऑफ सर्वर्स बैकअप रहते हैं एंड यहाँ पर टेन डेज़ है, ट्वेंटी डेज़ है, थर्टी डेज़ है। मेरे प्लान पर यहाँ पर ट्वेंटी डेज़ का बैकअप मुझे मिल जाता है। बैकअप यहाँ पे मैनेज किए जाते हैं जेट बैकअप फाइव के थ्रू। कुछ इस तरह का यहाँ पर उसका इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर अकाउंट्स पे हम लोग चले जाते हैं, देन यहाँ पर खोल देता हूँ मैं एंड व्यू backups पे क्लिक कर देंगे तो हमें यहाँ पे दिख जाएगा कि कब कब के उसने बैकअप लिए हैं। फिलहाल यहाँ पर जितने भी पुराने backups थे वो मैंने डिलीट कर दिए थे। अभी सिर्फ यहाँ पे सिक्सटीन सितंबर का है तो मैं यहाँ पर इसको रिस्टोर कर सकता हूँ, डाउनलोड कर सकता हूँ, कैंसिल कर सकता हूँ। रिस्टोर भी यहाँ पे वन क्लिक रिस्टोर का ऑप्शन है, काफ़ी ईजिली यहाँ पे रिस्टोर हो सकता है। एंड देन मैं यहाँ से डिसाइड कर सकता हूँ मुझे क्या क्या चीज़ें यहाँ पे रिस्टोर करनी है। जैसे मुझे पैनल कन्फिग करना है कि नहीं करना है, डायरेक्टरी फाइल्स करनी है कि नहीं करनी है, मुझे मान लो सिर्फ डीएनएस जोन ही करना है तो मैं ये सारी चीज़ें यहाँ पे रिमूव कर दूंगा। तो इनका जो बैकअप और रिस्टोरेशन का ऑप्शन है वो मुझे यहाँ पे काफ़ी पसंद आया है। लेकिन मैनुअल बैकअप के बारे में बात करूँ तो मैनुअल बैकअप आपको ट्रेडिशनल मेथड से ही लेना पड़ेगा। यहाँ पे मैनुअल बैकअप के कुछ ज़्यादा अच्छे ऑप्शन नहीं है। support की बात करूँ तो यहाँ पे लाइव चैट support अवेलेबल है एंड मेरे एक्सपीरियंस में इनका लाइव चैट support फास्ट भी था और अच्छा भी था and they actually wanted to help you. तो कस्टमर support इनका अच्छा है compare to A two and Fast Comet. मुझे chemicloud का यहाँ पे कस्टमर support एट प्रेजेंट थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा है। इनोड काउंट की बात करूँ तो यहाँ पे इनोड काउंट स्टार्ट होते हैं टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से जाते हैं फाइव लाख तक। ना इससे पहले मैं बेस्ट प्लान के बारे में बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि chemicloud ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे support कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. Best plan के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे इनके तीन प्लान्स देखने को मिलते हैं। जो मेरे हिसाब से बेस्ट प्लान रहेगा वो रहेगा इनका प्रो या फिर टर्बो वाला। मैं इनका प्रो प्लान यूज़ कर रहा हूँ एंड इट इज़ डिसेंट. अगर आपकी ज़्यादा ट्रैफिक आ रही है तो फिर टर्बो वाला प्लान यहाँ पे बेस्ट रहेगा। परचेज प्रोसेस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड नाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अगर आपको डोमेन नेम रजिस्टर करना है तो आप लोग कर सकते हैं। पुराना डोमेन नेम है तो उसका नाम डाल सकते हैं। देन यहाँ पे मेन चीज़ आती है जो यहाँ पे तीन आपको ऑप्शंस दिखते हैं। अब यहाँ पर जो आपको बेस्ट प्लान मिलेगा वो रहेगा तीन साल के लिए। जब आप लोग लोगे तब यहाँ पे इसकी आपको बेस्ट प्राइस मिलेगी। अगर दो साल के लिए या एक साल के लिए लोगे तो यहाँ पे प्राइस इसकी थोड़ी इंक्रीज हो जाती है। एंड सर्वर लोकेशन यहाँ से हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं। एड ऑन्स में इन किसी भी एड ऑन्स की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। एंड जो पेमेंट ऑप्शंस रहेंगे वो रहेंगे इंटरनेशनल डेबिट या क्रेडिट कार्ड या फिर पेपाल भी रहेगा। रिफंड पॉलिसी के बारे में बात करूं तो यहाँ पर आपको 45 डे की मनी बैक गारंटी मिल जाती है जो कि अच्छी है। यूजुअली बाकी कंपनीज यहाँ पे 30 डे देती है, chemicloud पर आपको 45 डेज तक मिल जाता है। migrations के बारे में बात करूं तो Chemicloud really shines here for migration. जितने माइग्रेशन ये प्रोवाइड करा रहा है इतने कोई भी कंपनी यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करा रही है। मैंने बहुत सारे web hosting के रिव्यू किए हैं, इतने माइग्रेशन यहाँ पर कोई भी प्रोवाइड नहीं करा रहा है। तो ये लोग अप टू 50 सी पैनल अकाउंट्स माइग्रेट करके देंगे फॉर फ्री। मतलब अकाउंट रजिस्टर आपको 60 डेज़ के अंदर यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा परचेज करने के बाद में कि ये सारी मेरी वेबसाइट्स है, तो 50 सी पैनल अकाउंट्स वो लोग आपको माइग्रेट करके देंगे फॉर फ्री। और अगर सी पैनल नहीं है तो यहाँ पे 10 वेबसाइट्स ये लोग माइग्रेट करके देंगे। फॉर एग्जांपल अगर मुझे ए टू से करवानी है तो वहाँ पे सी पैनल है तो वो सी पैनल वाले में काउंट होगा। अगर मुझे होस्टिंगर से करानी है जहाँ पे सी पैनल नहीं है, उनका खुद का इंटरफेस है, एच पैनल है, तो वो यहाँ पे काउंट होगा। तो ये जितने migrations प्रोवाइड करा रहा है इतने migrations और कोई भी web hosting कंपनी प्रोवाइड नहीं करवा रहे हैं एट प्रेजेंट। साइट बिल्डर के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे साइट पैड साइट बिल्डर है जो कि काफ़ी अच्छा है एक shared hosting के लिए। डेवलपर ऑप्शंस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको पीएचपी के 8.0 वर्जन तक मिल जाते हैं एंड काफ़ी सारे यहाँ पे डेवलपर्स के लिए features दिए हैं। नोड जेएस का support है, पाइथन है, बैश है, पर्ल है, लार्वल है एंड डेवलपर्स के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा chemicloud. नाउ इससे पहले यहाँ पर मैं प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करूँ, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। अब अगर मैं इसके कुछ प्रोज के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको स्पीड काफ़ी अच्छी मिलती है, लाइट स्पीड सर्वर्स का यूज़ किया गया है, data centers है इंडिया में, इनका कस्टमर support काफ़ी अच्छा है, फ्री डोमेन नेम मिलता है फॉर लाइफ, 45 डे की रिफंड पॉलिसी है, लोड हैंडलिंग भी इनकी अच्छी है, support भी अच्छा है एंड यहाँ पर आपको फ्री migrations भी देखने को मिलते हैं 50 सी पैनल अकाउंट्स के। अब अगर मैं यहाँ पर इसके कुछ कॉन्स के बारे में बात करूँ तो जो आपको बेस्ट प्राइस मिलेगा वो रहेगा तीन साल के लिए। जो स्पेस यहाँ पर दी है वो थोड़ी कम है, जैसे जो आपको पहले प्लान पे यहाँ पे स्पेस मिलती है वो है fifteen G B, then twenty five G B and then thirty five G B. WordPress website के लिए ठीक है, इससे आपका काम वैसे हो जाएगा। एंड यहाँ पर जो uptime है वो अच्छा है, लेकिन उसमें थोड़े इंप्रूवमेंट्स यहाँ पर करे जा सकते हैं। Now coming on to bottom line, मेरे हिसाब से for 2021 chemicloud is still a good option. यहाँ पर आपको स्पीड अच्छी देखने को मिलती है, लाइट स्पीड सर्वर्स का यहाँ पे यूज़ किया गया है, ई कॉमर्स के लिए ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। एंड अगर आपकी बहुत सारी ऑलरेडी वेबसाइट है किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पे एंड देन आपको फ्री माइग्रेशन चाहिए, वो भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। एंड chemicloud और फास्ट कॉमेट यहाँ पे दोनों ही सिमिलरली प्राइस हैं एंड दोनों ही यहाँ पर अच्छे ऑप्शंस हैं। दोनों को एक बार जाके चेकआउट कर लेना। मैंने फास्ट कॉमेट का भी रिव्यू किया था, वो भी आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। दोनों के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे, जिस पे जो भी बेस्ट डिस्काउंट कूपन कोड होगा वो ऑटोमेटिकली अप्लाइड हो जाएगा। मेरी रिकमेंडेशन में अगर आपको तीन साल के लिए लेना है तो chemicloud एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, अगर आपको सिर्फ एक साल के लिए लेना है तो फास्ट कॉमेट यहाँ पर अच्छा ऑप्शन रहेगा। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.